इस वीडियो में हम बना रहे हैं एग्लेस प्लम केक अथेंटिक क्रिस्मस केक एग से ही बनता है लेकिन सेम रेसिपी को हमने एग्लेस फॉर्म में बनाया है किसी को अगर एग का अलर्जी है या एग खाना पसंद नहीं है तो वो एग्लेस क्रिस्मस प्लम केक बना सकता है तो चलिए शुरू करते हैं प्लम केक का पहला प्रोसेस होता है सारे ड्राइफ फूट्स को सोक करना सोक करने के लिए सिर्फ ड्राइफ रूट्स लेते हैं नट्स को नहीं लेते नट्स को बाद में यूज करेंगे क्रंची टेक्स्चर के लिए इस पे मैंने एक अलग वीडियो बनाया है जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी वहां से आप चेक कर लिजेगा Authentic recipe में ड्राइफ रूट्स को रम या प्रांडी में सोक किया जाता है और इसे 2-3 मैने पहले ही सोक करने रख दिया जाता है जितना जादा दिन इसे सोक किया जाएगा उतना ही इसका taste एणहांस होगा मैंने इन ड्राइफ फूट्स को रम में सोक किया है और सिर्फ 15 दिनों के लिए सोक किया है कम से कम 15 दिन तो सोक होना ही चाहिए तो प्लम केक का पहला प्रोसेस है फूट्स को सोक करना नेक्स्ट बेकिंग शुरू करने से पहले हम एक मसाला बना लेंगे औल स्पाइस के नाम से जाना जाता है नटमेक का एक छोटा तुकड़ा ले लिया है एक टी स्पून ब्लैक पेपर छोटे साइज के तीन चार स्टिक्स हमने सिनिमन के ले लिये है एक स्टार एनिस और एक स्पून हमने ले लिया है कलव्स इसमें ड्राइ जिंजर भी डाला जाता है ड्राइ जिंजर का क्वांटिटी जदा डाला जाता है केक में इसलिए मैंने मसाले में नहीं डाला उसे मैं अलग से बेकिंग के टाइम पे डालूंगे अब ये सारे गरम मसाले हमें ड्राइ रोस्ट कर लेना है दो मिनिट में ये रोस्ट हो जाता है जैसे इन मसालों में से खुश्बू आने लगे मतलब ये तयार है मसाले को बगए ड्राइ रोस्ट करें भी पीश सकते हैं लेकिन मैं इसे थोड़ा सा रोस्ट कर लेती हूँ रोस्ट करने से मसाले में जो तेल है वो निकलता है उसे इसका टेस्ट और भी एन्हांस हो जाता है और खुश्बू भी बहुत बढ़िया आती है अब इसे थोड़ा ठंडा करके हम मिक्सी के बर्तन में डाल कर पीस लेंगे एकड़म फाइन पाउडर करना है अब इसे हम डायरेक्ट नहीं यूज़ करेंगे इसे पहले चान लेंगे किसी छलनी के मदद से इसे पहले चान लीजे ये मसाला बेकिंग के काफी रेसिपीज में यूज़ होता है केक के अलावा कुकीज में भी इसे यूज़ किया जाता है जैसे की जिंजर ब्रेट कुकीज इस मसाला को हमने चान लिया है अब किसी छोटे से एर टाइड डबे में बन करके हम रख देंगे और जब चाहिए हम इसे यूज़ करेंगे नेक्स्ट बहुती इंपोर्टेंट इंग्रेडियन्ट इस रेसिपी के लिए प्लम केक के लिए हमें बनाना है वो है मुलेसिस बैसे तो मुलेसिस मार्केट में इजिली अविलेबल है लेकिन हम घर पे बना सकते हैं ये बहुती इजी रेसिपी है और इस रेसिपी के उपर मैंने अलग सा वीडियो बनाया है उसे आप जरूर चेक कर लीजेगा अब शुरू करेंगे हम केक को बनाना बेकिंग में मेजरमेंट का ख्याल रखिए हमने यहाँ पर 300 ग्राम सोक्ट ड्राइफ रूट्स ले लिया है थोड़ा कम जादा आप अपने इसाब से ले सकते हैं जितना जादा होगा केक उतना ही टेस्टी बनता है यह केक ड्राइफ रूट्स के लिए ही मशूर है यह रम में सोक ड्राइफ रूट्स है रम पूरी तरह से सोक हो चुका है अगर रम सोक नहीं हुआ है तो आप रम को छान के ले लिजे चाना हुआ रम हम बाद में यूज़ कर सकते हैं आप देखेंगे ये fruits कितना soft हो चुका है सिर्फ 15 दिन ही मैंने इसे soak किया है आज मैं कम quantity का बना रही हूँ इसे directly यूज़ करूंगी अगर आप ज्यादा quantity का बना रहे हैं तो dry fruit से रम को चान लेंगे और थोड़ा सा मैदा उसमें dust करेंगे और फिर इसे cake का batter में mix करेंगे ताकि cake के bottom में ये sunk ना हो जाए नेक्स हम baking tin तयार कर लेंगे मैंने 7 इंच का bread tin ले लिया है आप round tin में भी इसे bake कर सकते हैं parchment paper या baking paper से इसे हम cover कर लेंगे next oven को हम preheat के लिए लगा देंगे और अब cake का batter बनाना शुरू करेंगे एक mixing bowl में 60 gram amul butter ले लिया है ये salted butter है इस cake में मक्खन और टेल दोनों use करेंगे butter को हमें अच्छे से beat करना है 2 minute लगेंगे इसे smooth और fluffy होने में आप देखेंगे इसका color भी light हो चुका है next इसमें add करेंगे brown sugar जो मैंने 60 gram ले लिया है brown sugar को हम butter के साथ mix कर लेंगे brown sugar को अगर आपने mixi से piece लिया तो ये जल्दी mix होगा dissolve जल्दी हो जाएगा अब इसमें add करेंगे 80 gram condensed milk condensed milk egg का substitute है हम eggless बना रहे हैं तो condensed milk को डाल रहे हैं इसमें फिर से एक बार mix कर लेंगे अब add करेंगे 1 fourth cup of oil vegetable oil है ये aprox 50 gram strong smell या taste का oil ना ले इसे भी हम अच्छे से mix कर लेंगे sugar dissolve होने तक हमें इसे mix करना है एक teaspoon vanilla essence डालेंगे एक teaspoon orange का jest और एक teaspoon lemon का jest orange का jest अगर नहीं है तो lemon का jest थोड़ा ज़ादा डालिएगा total दो teaspoon है jest का अब add करेंगे molasses ये मैंने 50 gram ले लिया है सारे ingredient के measurement आप description box में चेक कर सकते हैं plum cake बहुत मीठा नहीं होता ये थोड़ा खटा कड़वा सारे taste इसमें mix होते हैं सारे जो ingredient इस cake को बनने में लगता है ये सारे गर्म है और body में heat तयार करता है इसलिए इसे ठंडियों में winter में बनाया जाता है और Christmas winter में आता है अब हम इसमें one fourth teaspoon salt डालेंगे नमक ये optional हैं आप इसे avoid कर सकते हैं लेकिन थोड़ा सा नमक डालने से इसका taste और भी enhance हो जाता है अब ये सारे ingredient को एक वाफिट से हम फेंट लेंगे इसे किसी भी तरह mix कर सकते हैं कोई cut and fold method से mix करने की जरूरत नहीं है ये plum cake soft बनता है लेकिन दूसरे cake की तरह fluffy नहीं बनता फूलता नहीं है wet ingredient हमारा तयार है अब हम इसमें dry ingredient add करेंगे dry ingredient में मैंने यहाँ पर 180 gram मेटा ले लिया है 1.5 cups इन्हें छान कर जरूर लीजेगा direct wet ingredient में mix ना करें अब हम इसमें डालेंगे 1 चमच baking soda और 1.5 चमच 1.5 spoon baking powder इसमें डालेंगे हमने जो all spice मसाला बनाया है उसमें से हम 1 tablespoon इसमें डालेंगे अब देख सकते हैं इस तरह से हमें भर कर 1 tablespoon डालना है इस मसाले में हमने dry ginger नहीं mix किया था तो dry ginger का powder हम उपर से डालेंगे जो मैंने 1 चमच 1 teaspoon डाला है अब यह सारे dry ingredient को हम छान लेंगे छानने से यह अच्छे से mix होता है और lumps भी नहीं आते dry और wet ingredient को हमें mix कर लेना है इस वक्त थोड़ा dry लगेगा लेकिन liquid हम अभी नहीं डालेंगे इस वक्त हम dry fruits इसमें add कर देंगे जो हमने rum में soak किया था आप इसे fruit juice में भी soak कर सकते हैं यह आपका choice है अब इसे मैं directly इस batter में डाल कर mix करूँगी अब इसे mix करते वक्त हमें अंदाज आएगा कि इसमें और कितना liquid ingredient की जरूद है यह batter कितना dry है batter तो थोड़ा गाड़ा ही होता है लेकिन flowy consistency का होना चाहिए इस cake में हम दूद का इस्तमाल नहीं करते यहाँ पर आप juice का इस्तमाल कर सकते हैं कोई भी fruit juice ले सकते हैं best choice होगा कि आप इसमें liquor ही डाले पहले मैं इसमें 2 tablespoon डालूँगी और इसे mix कर लूँगी इसी तरह से हमें धीरे धीरे डालना है और चेक करना है चाहिए वो juice हो या liquor एक साथ नहीं डालना आप liquor और juice दोनों को mix करके भी डाल सकते हैं लेकिन अगर आपने सिर्फ liquor का इस्तमाल किया है तो इसका taste mind blowing होगा यहाँ पर मुझे एपरॉक्स 1 fourth cup liquor लगा है इसे proper consistency में लाने के लिए आप इस वीडियो में देख सकते हैं इसका consistency कैसा है बस इसी तरह का यह flowy batter चाहिए यह हमारा batter perfectly तयार हो चुका है अब केक में crunch के लिए हमने कुछ nuts यूज़ किये है बदाम, पिस्ता और अक्रोड यह total 100 grams है आप थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं आपके choice पे अब इसे हम mix कर लेंगे प्लम केक का batter तयार है अब हम इसे baking tin में डालेंगे अच्छे से level करने के लिए एक बार हम इसे tap कर लेंगे अब उपर से थोड़ा सा गानिश करेंगे dry nuts और dry fruits के साथ जो soak किया हुआ dry fruits है उसमें से हम इसे गानिश कर सकते हैं काफी लोग गानिश नहीं करते लेकिन गानिश करने से ये बहुत ही tempting और delicious दिखता है प्लम केक को बिलकुर slowly bake करना है कम temperature रखके इसे bake करना है मैंने मेरे OTG में 40 degree Celsius पे 1 hour 15 minutes bake किया है हर किसी का oven का temperature अलग होता है इसलिए 45 minutes के बाद आप इसे चेक करते रहेगा बेक होने के बाद ये देखी इस तरह से दिख रहा है tempting लग रहा है कि नहीं आपको ये recipe कैसा लगा ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो एक like तो बनता है like के साथ subscribe भी जरू कीजिए अगर आपने अभी तक subscribe नहीं किया हो तो एक बात और share करनी थी plum cake को store कैसे करते है traditionally Christmas plum cake Christmas से देर दो मैने पहले बना कर store किया जाता है cake को cling wrap से air tightly wrap कर लीजे double layer में wrap करना है cling wrap से wrap करने के बाद अब हम kitchen foil से भी wrap करेंगे foil paper से भी जब हम wrap करते हैं तो tightly wrap करेंगे और double layer में wrap करेंगे इस तरह से pack करके fridge में रखा हुआ cake 3 से 4 मेना तो आराम से preserve कर सकते हैं अगर एक बार इस pack को खोलते हैं consume करने के लिए तो उसे जितना जल्दी हो सके consume कर लेना चाहिए दुबारा से ये ज़्यादा दिन के लिए store नहीं कर सकते store करना है तो fridge में रखना है नहीं तो इसे आप room temperature में kitchen में बाहर ही रख सकते हैं room temperature में भी ये cake 8 दिन तक fresh रहता है इस तरह से double packing करने के बाद इस cake को किसी air tight container में भी रखना ज़रूरी है तो container cake के size का होगा तो अच्छा है आप cake को cut करके भी रख सकते हैं लेकिन इसी procedure के साथ उसका packing होना चाहिए eggless plum cake इसका भी taste उतना ही अच्छा है जितना की हम with egg खाते हैं इस वीडियो को पूरा देखने के लिए thank you और Merry Christmas